Welcome friends, Rajasthan माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी आपका जो question bank है उसके पार्ट सिक्स में आपका स्वागत है। हमने आपके आज उसमें दिए हुए जो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस हैं उन्हें सोल्व किया है। पहला क्वेश्चन आपके दिया हुआ है, why was it difficult to rob Anil. ये the thieves story से दिया हुआ है। अनिल को लूटना कठिन क्यों था? आंसर है, Anil was a careless man. Anil एक लापरवाह व्यक्ति था। Sometimes he did not even notice that he had been robbed. कभी कभी उसे पता ही नहीं लगता था कि उसे लूट लिया गया है। And that took all the pleasure out of the work. और इससे कार्य करने का आनंद ही चला जाता है। So it was difficult to rob Anil. इस प्रकार अनिल को लूटना बहुत कठिन था। Question number two, footprints without feet से लिया है। How did the scientist become invisible? जो वैज्ञानिक था वो किस प्रकार अदृश्य हो गया? आंसर है, the scientist became invisible by swallowing certain rare drugs which made his body transparent and solid like a sheet of glass. वैज्ञानिक अदृश्य हो गया, उसने कुछ निश्चित प्रकार की दुर्लभ दवाइयां थी उन्हें निगल गया, उनका सेवन कर लिया। इससे उसका शरीर पारदर्शी और मजबूत हो गया, जैसे कि एक कांच की सीट होती है उसकी तरह। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके भोली चैप्टर से लिया है। Why was Bholi sent to school? Bholi को स्कूल क्यों भेजा गया? आंसर है, Bholi was sent to school because of two reasons. Bholi को दो कारणों की वजह से स्कूल भेजा गया। First, the tehsildar asked his father to do so. पहले तो तहसीलदार ने उसके पिता से ऐसा करने को कहा था। Second, she was witless and ugly and there was no chance of her marriage. दूसरा कारण था वो कम बुद्धि की और कम सुंदर थी और उसके विवाह होने के कोई चांस नहीं थे, कोई संभावना नहीं थी, इसलिए उसको विद्यालय भेज दिया गया। क्वेश्चन नंबर फोर आपके रेजोल्यूशन चैप्टर से लिया है। क्वेश्चन है, what did Anna determine to do after the nightmare? डरावना सपना देखने के बाद अन्ना ने क्या करने के बारे में दृढ़ संकल्प किया?
आंसर है Anna determined to impart training to the youth of the village on water management techniques after the nightmare. वो डरावना सपना देखने के बाद अन्ना ने ये प्रतिज्ञा की, ये संकल्प लिया कि वो गांव के युवा लड़कों को प्रशिक्षित करेगा, पानी का जो मैनेजमेंट का जो तरीका है, जल बचाने का, जल संचय करने का, वो उन्हें समझाएगा। They in turn would train the entire village, और बदले में वे भी दूसरे और बच्चे हैं गांव के, उन्हें प्रशिक्षित करेंगे, पूरा गांव प्रशिक्षित हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव हमने आपके the book that saved the earth chapter से लिया है। क्वेश्चन है why was the twentieth century called the era of the book? बीसवीं शताब्दी को पुस्तकों का युग क्यों कहा जाता था? आंसर है the twentieth century was often called the era of the book because in those days there were books from anteaters to Zulus. बीसवीं शताब्दी को पुस्तकों का युग कहा जाता था क्योंकि उन दिनों चींटी खाने वाले जीवों से लेकर जो जुलूस हैं, दक्षिण अफ्रीका में पाए जाने वाली प्रजाति, वहां तक के जो जीव थे, लोग थे, उनके बारे में पुस्तकें थी। Books taught people how to, when to, where to and why to. पुस्तकों ने लोगों को सिखाया, पढ़ाया कैसे, कब, कहाँ और क्यों। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने आपके पॉजिटिव हेल्थ चैप्टर से लिया है। How can the body signals help in achieving good health? यानी कि जो शरीर के जो संकेत मिलते हैं वे उत्तम स्वास्थ्य प्राप्त करने में किस प्रकार मदद करते हैं। आंसर है the body signals can help in achieving good health by signalling the need of the body for proper nourishment in the correct amount. जो शरीर के संकेत होते हैं वे हमारे उत्तम स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करते हैं। जो हमारे शरीर को पोषण की आवश्यकता होती है, उचित पोषण की उचित मात्रा में उसकी आवश्यकता होते हुए हमें संकेत दे देते हैं। They also alert us for over eating. वो अधिक खाने से भी हमें चेताते हैं, हमें अलर्ट करते हैं। How did Darshan Aga earn his living? ये आपकी क्वेश्चन नंबर सेवन है, feast of the dead chapter से लिया है। दर्शन आगा उसकी आजीविका कैसे कमाता था? आंसर है Darshan Aga earned his living by carrying water from a hill and delivering it from door to door for money. Darshan Aga अपनी आजीविका कमाता था, वो पहाड़ी पर जाता था वहाँ से पानी लेकर आता था और घर घर जाकर उस पानी की सप्लाई देता था पैसा कमाने के लिए। He climbed up a hill and filled his cans with water from the fountains. वो एक पहाड़ी पर जाता ऊपर और वहाँ झरने से केन्स भर के लाता पानी की। इस प्रकार वो अपनी आजीविका कमाता था। Question number eight, why did the old man sit by the side of the road? ये हमने old man at the bridge chapter से लिया है। बूढ़ा व्यक्ति सड़क के किनारे क्यों बैठा हुआ था? आंसर आपके सामने नजर आ रहा है। The old man sat by the side of the road because he was too tired to go further. बूढ़ा व्यक्ति सड़क के किनारे बैठा हुआ था क्योंकि अब वो आगे जाने में असमर्थ था, वो बहुत थका हुआ था। He was seventy six years old. वो सेवेंटी सिक्स साल का था। He had walked twelve kilometres और वो बारह किलोमीटर पैदल चल चुका था। What was the wish of Utanka's mistress? Utank की जो गुरु माता थी उनकी इच्छा क्या थी? इसका आंसर है Utank's mistress wish was to wear the earrings worn by the queen. जो उतंक था उसकी गुरु माता की इच्छा थी कि रानी के द्वारा पहनी गई कानों की बालियां पहनने की। She wanted to wear them in a feast to be held in four days. जो चार दिन में उनकी जो वहाँ एक दावत होने जा रही थी उस दावत में वो उसे पहनना चाहती थी। अगला क्वेश्चन दिया है, what happened when the imp advised the peasant to sow the corn on the hill? जब छोटे शैतान ने किसान को पहाड़ी के ऊपर बीज बोने की सलाह दी तब क्या घटित हुआ था? इसका आंसर है the next year the imp advised the peasant to sow on the hill and it happened to be the wet summer. तो उस वक्त जो बारिश हुई यानी कि गर्मी में बारिश हुई। It also made the peasant have corn more than enough, और इससे पीजांट को पहले से भी ज़्यादा फसल की प्राप्ति हुई। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, who tried to invade the earth in the twenty first century? इक्कीसवीं शताब्दी में पृथ्वी पर हमला करने की कोशिश किसने की थी? अब इसका आंसर है think tank ruler of Mars tried to invade the earth in the twenty first century. जो मंगल ग्रह का राजा थिंक टैंक था उसने इक्कीसवीं शताब्दी में पृथ्वी पर हमला करने की कोशिश की। He wanted to bring the earth under his rule. वो पृथ्वी को उसके शासन के अधीन लेना चाहता था।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, What were the two commandments of Jambaji's message? Jambaji के सिद्धांत के दो मुख्य आदेश क्या थे? और इसका आंसर है, यहाँ पर हिज की जगह हम लिख देंगे Jambaji's message included 29 basic tenets. Jambaji के संदेश में 29 मुख्य सिद्धांत शामिल हैं। Its two major commandments were a prohibition against the cutting down of any green tree. इसका जो दो मुख्य आज्ञाएं हैं वो हैं कि एक तो कोई भी हरा पेड़ नहीं काटा जाएगा और the killing of any animal, और किसी भी जानवर को नहीं मारा जाएगा। Jambaji's message of humanity and respect for all living things were eagerly accepted. Jambaji के संदेश मानवता और सभी जीवों के प्रति सम्मान का सबने स्वीकार किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, Why did Griffin set fire to the house of the first landlord? Griffin ने उसके पहले मकान मालिक के घर में आग क्यों लगा दी थी? और इसका आंसर दिया हुआ है, Griffin was a lawless person. Griffin एक कानून तोड़ने वाला व्यक्ति था। His landlord disliked him. उसका मकान मालिक उसे पसंद नहीं करता था। And tried to eject him, और उसे घर से बाहर निकालना चाहता था। इन रेवेंज, बदले में, Griffin set fire to the house. Griffin ने घर को ही आग लगा दी थी। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर दिया हुआ है, How can you say that the old man was the last person to leave the town? ये old man at the bridge से लिया है। आप कैसे कह सकते हैं कि बूढ़ा व्यक्ति उस कस्बे को, शहर को छोड़ने वाला अकेला व्यक्ति था, ऐसा आप कैसे कह सकते हैं? और इसका आंसर हम लिखते हैं, It is quite true that the old man was the last person to leave the town because he was taking care of his animals. He was worried about his pet animal. वह अपने पालतू जानवरों को लेकर बड़ा चिंतित था। He had left behind 11 animals. वो पीछे 11 जानवर छोड़कर आया। 2 goats, a cat and 4 pair of pigeons. दो बकरियां, एक बिल्ली और 4 जोड़े कबूतरों के वो वहां छोड़कर आया था, इसलिए वो सबसे पीछे रह गया था। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर दिया हुआ है, Why did Anil dislike the first meal cooked by Hari Singh? Hari Singh के द्वारा जो पहली बार भोजन पकाया गया उसे अनिल ने क्यों नापसंद कर दिया? और इसका आंसर है, Anil disliked the first meal cooked by Hari Singh because it must have been very bad. Anil gave it to a stray dog. Anil ने जो हरि सिंह ने खाना बनाया था उसे नापसंद कर दिया क्योंकि उसे वो बहुत बुरा लगा। अनिल ने इसे एक आवारा कुत्ते को दे दिया। अगला क्वेश्चन है, Who was Gulnaz, why did she panic? Gulnaz कौन थी और वो क्यों परेशान हो गई, क्यों घबरा गई? आंसर है, Gulnaz was Darshan Agha's wife. Gulnaz Darshan Agha की पत्नी थी। She panicked when she heard the news of her husband's death. वो घबरा गई, परेशान हो गई जब उसे उसके पति की मृत्यु के बारे में पता लगा। She was in deep sorrow because it was not easy to be left with two small children. वो गहरे दुख में डूब गई क्योंकि दो छोटे बच्चों के साथ वो उन्हें छोड़कर चले गए थे उनके पति। How could she feed them only by washing clothes two or three times a week? दो या तीन बार कपड़े धोने जाने से वो उनका कैसे पेट भर सकती थी? She thought again and again. ऐसा उसने बार बार सोचा, इसलिए वो परेशान हो गई। फ्रेंड्स, शेष रहे क्वेश्चंस को हम आपके अगले पार्ट में सोल्व करेंगे। आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को भी जरूर लाइक शेयर करें। Friends, thank you.